अगर आप मेरे चानल पर अक्टिव रहता हो ना तो आपको बता होगा कि मैंने कुछ माहीने पहले एक प्रिंटर का रिव्यू और अन्बॉक्सिंग वीडियो डल ला था तो उसे वीडियो पर काफी जादा सपोर्ट दिखाया आप लोगोंने तो उसके लिए दिल से थैंक्यू और ऐसे वीडियो को सपोर्ट कर तेरा और लाइक कर दिया अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो आई बटन में लिंक आप जाकर देख सकते हो तो आज इस वीडियो में में इसी प्रिंटर के काटेज को रिफल करने वाले हैं ब्लैक वाली को रिफल हम इसलिए करेंगे क्योंकि वह हमारे थोड़ा सस्ता बढ़ता है अगर आप एक नया काटेज बाय करते हो तो उस वह आपको सासु से लेगा जा रुपय तक का बढ़ नया मत करिए नया भाय करिकरिए तब आपकी करटेज होए खराब हो जाए या फिर उसके चिप कर काफी ज्यादा सेम है ओरिजनल वाले से बिल्कुल ही कोई फरक देखने को नहीं मिला मैं जो मतलब है एच्पी के साथ आई थी और ये वाली बिल्कुल ही सेम है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक का वहां जाग इसको बायक कर सकते हो तो इस टाइप से आपको एक सिरिंज मिल र इसमें और यह रही इसकी सुई जो की हाथ में लग सकती है अगर आप नहीं लगेगी हाथ में लगती गाइस वीकॉस आखिसराउन काफी पैदरिन बनाए और आप सील विल ना तो आप देख लेना नहीं होता है रिफिल करोगे ना तो आपको काफी सस्ता बढ़ता है इसलि चुकी है और हम प्रिंट करवा के भी आपको दिखा देते हैं बार के जो है इंक खतम हो चुकी है और इस प्रिंटर की सबसे बैदरीन बात लगी ना मने डैविन को प्रिंट किया तो इसने आउटर लाइन्स ही प्रिंट कर दिए वस इंक को बचाने के लिए ताकि कम को सबसे बाले हम निकाल लेते हैं फ्रंट डोर ओपन करेंगे और आपका प्रिंटर अगर ऑन है तो ऑटमेटिक ही यह सामने आ जाएंगी आपकी काटेज और नीचे के साइड मैंशन किया गया कि कौन सी ब्लैक वाली है और कौन सी कलर वाली है तो हम को ब्लैक निकाल लिए यह और उपर से आपको खीचना है उपर से इस टाइप से आपको कुछ काटेज को खीच लेना बाहर की तरफ तो यह निकाल आएगी थोड़ा सा टेढ़ा करोगे तो भी आ जाएगी तो हमारी काटेज आ चुके बाहर और हम अपनी टेबल पर सामगरी खटी कल लेते कुछ तो सबसे बझाले हम चार्ट वेपर एक बिखा लेंके ताकि हमारी इंक ठिवल खराब में ठाब्ल हम थे ठीक है आपकुछ भी पिछा सकते हो कापर आया फिर न्यूश वेपर विचा लो कुछ भी में चार्ट बेड़े अर इसपे हम उपना सारा समान रख लेंगे और यह पर देख सकते हो है हमारी cartridge 682 cartridge है और इस पूरे प्रोसेस में आगर आपको यहां पर और इसके जो conducting पार हाथ नहीं लगाना है यहां पर भी हाथ नहीं लगाना जिससे कि आपके जो इंक की cartridge है न वह डैमेज होने से बची रहेगी अगर आप हाथ लगाओगे तो डैमेज होने देखेंगे तब इंक refill हो जाएगी तो इंक refill करने से पाले मनें लगबक 20-10 वीडियोस देखें है क्योंकि मुझे कोई आडे नहीं था कैसे इंक refill किया जाता है और क्या कुछ होगा तो मैं उन वीडियो का डेटा एक यह वीडियो में देनी कोशिश करूंगा अगर कोई गल तो आपको इसको हटा देना है और यह जो होल है यहां से हम इंक भरने वाले हैं इसमें उपर के साइड एक स्क्वेयर स्पंज होता जो की मलब सारी इंक को एब्जॉब कर लेता जब भी हम उपर से डालते हैं एब्जॉब करके रखता है अंदर ही और उसी में रहती इंक तो इसे पहले हम इसको थोड़ा क्लें कर लेंगे नेल पॉलिश रमूवर से ताकि इसका जो उपर का गलू है वह सारा हट जाए और बाद में जब इसका स्टीकर लगाएं दुबारा से तो अच्छे से चिपक सके तो हमने अच्छे से इसको क्लीन कर लिया और देख सकते हो क्ल इसका रहेंगे इंक तो हमने ले लिया एक बॉटल और इसकोम खोल लेते हैं कोलने में कुछ जादा मैनत लगेगा नहीं आपको सिंपली इस टाइप से इसको कोल लेना है तो अब अपनी सिरिंच में इंक भर लेते हैं लग बग स्टार्टिंग मेंने 5 अमल ले लिया था औ 5-6 अमल बहुत हो जाता तो आप 5-6 अमल ले लेना इसलिए और एक बार में बद देना तो इसके बाद आपको अपनी जो बॉटल है वो अराम से रख देनी है अगर इसके कुछ हुआ तो आपके अलग से टेबल के और यहां पर होल दिकरा होगा आपको यहां से आपको इंक अबेशब कर दूआ तो आपको घ्रेख करना है तो आपको हमां भीलेशक बड़ तो इस मदिलर को जाता है घ्रीी तो फोटन को ऊज़ा रही हो सकते हैं तो घरे-ठीर से पादियरे करने ज़ार क्योंदे प्टो करना है यहां ऑको यहां जुला करकोशद परतिकते समसे करी तो देख सकते हो हमारा सारा इंक जा चुका है स्पंज में और कुछ इस टाइप से भर गया था और इंक नीचे नहीं निकल रहा था तो आम में भी बात करेंगे क्यों नहीं निकल रहा था और देख सकते हो यह ब्लैक हो चुका है हमारा स्पंज अंदर का और इसका हम अगर वेट देखें तो 31 ग्राम कद दिया क्योंकि मैंने 10 ml भर दिया तो आप मत बनना 5-6 ml बहुत हो जाता है तो अब हम लगा देंगे इसका स्टिकर जो की सही है स्टिकर के ऊपर मैं टेप भी लगाऊंगा अगर आपका स्टिकर खराब हो जाता तो आप यहां टेप यहां लगा सकते हूं अच्छे से लगाना अधरवाइस आप का जो लगा da अँख शकता है तो यहां पर हम टेप भी लगा देंगे का पिया अच्छे से सीन ओ जाएई और च्पा लादी तो आउंजारल 14 फ यहां च्छे से से अच्छ को देंगे कि हमारे इंग जो है ड्राय ना हो तो हमने अपने काटेश में इंक डाल दिया और स्टिकर भी लगा दिया तो इसके बाद आपको थोड़ा सा फिजिक्स दिखाना आपको यहां अबर मोमेंटम लगाना वड़ेगा इसके बर थोड़ा थोड़ा निकालना होता है स्थॉक्शन टूल के मदद से वह मेरे पास है नी तो हम इस तरह से थोड़ा सा जटकेंगे इसको पकड़के और इंक जो है बाहर आ जाएगा हमारा जैसे कि देख सकते हो इंक आ चुका है और यह थोड़ा देशी जुगाड हो चुका है हमारे यहां पर प्लीजिक्स वाला और यहां पर जो है देख सकते हो जो है मारा आ चुका और इसको रगड के नहीं पहुचना आपको अराम से पहुच देना है तो इंक बाहर आना चाहिए अभी अच्छे से वर्क करेगा तो मारे इंक भी बाहर आने लगा और अब यह वर्किंग कंडिशन में है तो अब हम इसको जो है प्रिंटर में लगा द बना देना इसकी भी वीडियों बना देंगे तो हम अपने इंक काटेज रिफिल भी कर लिया लेकिन लेकिन इंडिकेटर profess कि आपकी कैंट अंख King के रिनी अह नहीं लेकिन मेरे प्रिंटेंट जो बिल्कुल सही निकल रहे हैं कोई प्रपलम ही नहीं है तो यह लोगे दिये उन लोगे लिए जिनके प्रप्राप्लेम मेफ्म में और कृण politics प्रलम में तो तो किलेगे साधा में फ vos अचनल नहीं तो हम करेंगे क्योंकि मुझे करना था इंडिकेटर करना था मुझे तो खरेंगे स्ट आपको power button होलड करना a power button डिन cancel button उड़्टर रहना है कम से कम 5-6 जोगन सकति आपको जो काटिज लगाई है वो नहीं है ना पका नहीं है तो इसको पता दें है नहीं है विलिगल नहीं है और Okay करना है यहां पर यहां पर अलाइन करना है अलाइन करेगा प्रिंट अर यहां पर abc black वाला clean clean print head आपको तो हमारा जो cleaning है वो complete हो चुगा है और यहां पर शो हो रहा है कि second level cleaning आप करना चाहते हूं तो second level cleaning आप तब ही करोगे अकर कोई कोई दिक्कत आ रही हो प्रिंट सभी सब्सक्राइब करें लिग कर रही हो तो second level cleaning आप कर सकते हो उसमें और प्रेंट निकालेंगा इंक वेस्ट होगी आपकी बहुत जादा और भूम हमारी जो इंडिकेटर हो ठीक हो जुगा देख सकते हो अब शूर नहीं कर रहा कि आपके इंक खाली है लेकिन सौफटवेर में अगर आप देखो के तो वहां पर तो पूरी खाली दिखा है लेकिन मेरे प्रेंट जो है वह काफी सही निकल रहे हैं जो कुछ भी दिक्कत नहीं हो रही है तो मैं इसको ऐसे ही चोड़ दूंगा और हमारे प्रेंट दो निकल रहे हैं क्यों वे इतिमाग खराब करो अगर आप पिर भी जा दो कि मैं इसको रिपेद कर के दिखा हूं और अब नहीं कर रहा है तो तो इस वीडियो में इतना ही और मिल दें को नई वीडियो में अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना ठीक है ठीक है कर दो